हेलो फ्रेंड, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं application of types of DC motor. तो फर्स्ट इसमें हम शन टाइप DC MOTOR के बारे में डिस्कस करेंगे। तो शन टाइप DC MOTOR की जो Characteristics होती है वो उसमें स्पीड हमारी कांस्टेंट होती है एंड स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, मीडियम होता है। तो इसकी जो इक्वेशन बनती है शन टाइप DC MOTOR की वो होती है N directly proportional to back EMF upon में फ्लक्स। तो जिसमें जो हमारा फ्लक्स होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो शन टाइप DC MOTOR की फर्स्ट Characteristics क्या होती है, इसमें हमारा जो फ्लक्स होता है वो होता है कांस्टेंट और जो हमारा स्पीड होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है बैक ईएमएफ के। तो मतलब बैक ईएमएफ के बढ़ने से हमारा स्पीड भी बढ़ता है और बैक ईएमएफ के घटने से स्पीड घटती है। तो ये होता है हमारा directly relation to back EMF speed के साथ। और फ्लक्स इसमें क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो जिस कारण हमारी स्पीड क्या होती है, कांस्टेंट होती है और जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है वो मीडियम होता है। तो ये इसकी Characteristics हो गई है। तो इसकी एप्लीकेशन क्या क्या है, तो फर्स्ट है इसमें ब्लोअर एंड फैंस के लिए यूज किया जाता है। Second centrifugal and reciprocating pumps के लिए यूज किया जाता है। थर्ड है लेद मशीन। लेद मशीन का मतलब क्या है कि किसी भी मेटल या वुड मटेरियल को कट करने के लिए, उसको शेप में लाने के लिए जो हम मशीन का यूज करते हैं उसे कहते हैं लेद मशीन और मशीन टूल्स। एंड फिफ्थ है इसमें मिलिंग मशीन एंड लास्ट है इसमें ड्रिलिंग मशीन। तो ये एप्लीकेशन होती है शन टाइप DC MOTOR की, क्योंकि इसमें हमें कांस्टेंट स्पीड चाहिए होती है और स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, मीडियम चाहिए होता है। तो जिस कारण हम इसमें एप्लीकेशन के लिए लेद मशीन, मशीन टूल्स और milling machine, drilling machine, blower fan, centrifugal pumps, इन सब का एप्लीकेशन के लिए यूज करते हैं। तो इसमें सेकंड है सीरीज टाइप DC MOTOR. तो सीरीज टाइप DC MOTOR का क्या होता है, इसकी Characteristics इसमें स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, हाई होता है। तो हाई स्टार्टिंग टॉर्क होता है सीरीज टाइप DC MOTOR की और नो लोड कंडीशन में जो इसकी स्पीड होती है वेरी हाई होती है। तो नो लोड कंडीशन पे जब हम सीरीज टाइप DC MOTOR को हम ऑपरेट करते हैं या चलाते हैं, जब हमारा कोई भी लोड कनेक्ट नहीं होता तो उसकी स्पीड क्या होती है, वेरी हाई होती है, डेंजरस होता है, जिस कारण हमारा मोटर ख़राब भी हो सकता है। तो फर्स्ट इसमें क्या है, तो हमने फर्स्ट Characteristics इसमें देखी कि मेनली जो Characteristics होता है इसमें सीरीज टाइप DC MOTOR में वो होता है हाई स्टार्टिंग टॉर्क। तो इसकी एप्लीकेशन क्या क्या होती है, तो इसकी एप्लीकेशन होती है क्रेन्स के लिए, मतलब किसी भी सामान को उठाने के लिए जो हम क्रेन्स का यूज करते हैं या हैवी आइटम्स या प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ को उठाने के लिए जो क्रेन यूज करते हैं हम, तो हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है उसमें, तो इसलिए हम इसमें सीरीज टाइप DC MOTOR का यूज करते हैं। उसी प्रकार एलिवेटर है, एलिवेटर लिफ्ट या हॉइस्ट किसी भी, किसी भी या प्रोडक्ट आइटम या किसी भी सामान को उठाने के लिए जो हम यूज करते हैं तो उसमें भी हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है स्टार्टिंग में।
तो इसमें भी हम सीरीज टाइप DC motor का यूज करते हैं। Trolley, conveyor and last electric locomotive, जिसमें हम कई कई सारे पैसेंजर को बैठा के ले जाते हैं, तो उसमें स्टार्टिंग टॉर्क की भी ज़रूरत होती है ज़्यादा। और थर्ड इसमें कम्युलेट कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर। तो कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर में जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करती है। तो मतलब क्या है कि दोनों जो मैग्नेटिक फील्ड होती है कंपाउंड का कम्युलेटिव कंपाउंड DC motor में, वो एक दूसरे को सपोर्ट करती है, और जिस कारण इसमें जो हाई स्टार्टिंग टॉर्क होता है वो हाई होता है और नो लोड कंडीशन क्या होता है इसमें अलाउड होता है। तो इसमें क्या बोलते हैं, स्टार्टिंग टॉर्क हाई होता है कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर में और दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे को सपोर्ट करती है। और इसमें हम स्पीड को क्या कर सकते हैं, वेरी कर सकते हैं, मतलब ये वेरिएबल स्पीड होता है, वेरिएबल स्पीड होता है ये, जिसे हम कंट्रोल कर सकते हैं या वेरी कर सकते हैं। तो ये इसकी Characteristics होती है। और इसकी एप्लीकेशन क्या क्या है, एप्लीकेशन ये है कि ये रोलिंग मिल्स के लिए यूज किया जाता है और पंचेस के लिए यूज किया जाता है। सीयर, सीयर मतलब क्या है कि जो भी शिप होती है, शिप का जो होल होता है उसको मतलब निकालने के लिए जो हम मशीन का यूज़ करते हैं वो होता है कम्युलेट कम्युलेटिव कंपाउंड DC motor, क्योंकि इसमें हमें स्टार्टिंग टॉर्क क्या होता है, हाई चाहिए होता है। और लास्ट इसमें एलिवेटर। तो ये सब है इसका कम्युलेटिव कंपाउंड DC motor का application. Rolling mills, punches, shear, heavy planers and last elevator. And last आता है अब इसमें डिफरेंशियल कंपाउंड DC motor. तो डिफरेंशियल कंपाउंड DC motor में क्या होता है कि जो दोनों मैग्नेटिक फील्ड होती है वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होती है। और इसकी Characteristics क्या होती है कि ये लोड के साथ साथ इसमें स्पीड भी इंक्रीज करता है। मतलब क्या है कि लोड इंक्रीज कर रहा है तो स्पीड भी हमारी क्या होगी, इंक्रीज करेगी। मतलब डायरेक्टली रिलेशन है लोड के साथ स्पीड का। तो जैसे जैसे लोड इंक्रीज होता है तो स्पीड भी इंक्रीज होती है। और इसमें टॉर्क एंड स्पीड क्या होता है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है डिफरेंशियल कंपाउंड DC motor में। तो डिफरेंशियल कंपाउंड DC motor में टॉर्क एंड स्पीड क्या होता है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है। और स्पीड लोड के साथ साथ इसमें स्पीड भी इंक्रीज होती है। तो इसकी एप्लीकेशन तो जनरली कुछ नहीं होती डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर में, फिर भी इसका हम यूज करते हैं एक्सपेरिमेंटल वर्क के लिए या रिसर्च वर्क के लिए। मतलब लैब में हम इसका जनरली यूज करते हैं डिफरेंशियल कंपाउंड DC motor, क्योंकि इसमें टॉर्क एंड स्पीड क्या होता है, ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है। Thank you इस वीडियो को देखने के लिए।